हेलो बच्चों, मैं हूँ आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज मैं आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखित कुटज निबंध को लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। आज मैं कुटज निबंध के सारांश, प्रतिपाद्य या मूल भाव को आप लोगों के सामने प्रस्तुत करूँगी और हमेशा की तरह मैं सारी बातों को लिखकर प्रस्तुत कर रही हूँ। मैं आप लोगों को यह बता दूँ कि इस निबंध को पढ़ाने से पहले मैंने आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी के एक निबंध अशोक के फूल को भी दो भागों में पढ़ाया है और उस दोनों भाग वाला वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है। जिन बच्चों ने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, लिंक को क्लिक करें और पूरे वीडियो को अच्छी तरह से समझें। तो कुटज निबंध को भी मैं दो भागों में पढ़ा रही हूँ, भाग एक और भाग दो। तो आज भाग एक की बारी है। कुटज, आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी, भाग एक, सारांश, मूलभाव, प्रतिपाद्य। हिंदी निबंधकारों में आचार्य हजारीप्रसाद द्विवेदी का महत्वपूर्ण स्थान है। वे भारतीय सभ्यता और संस्कृति के पुजारी हैं। हजारीप्रसाद द्विवेदी हिंदी निबंधकारों में सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं। भारतीय सभ्यता और संस्कृति के पोषक माने जाते हैं। निबंध कुटज उनके द्वारा लिखा गया एक ललित निबंध है। ललित निबंध मतलब विषय प्रधान आत्मपरक निबंध। इसमें भारतीय संस्कृति के गहन अध्ययन की छाप, मौलिक चिंतन और उसका भव्य और विराट चित्र मिलता है। हजारीप्रसाद द्विवेदी की एक विशेषता है कि उन्होंने अपने निबंध में अपने मौलिक विचारों की छाप छोड़ी है। उन्होंने किसी भी विषय को प्रस्तुत करने से पहले उस विषय की काफ़ी गहन अध्ययन करके ही अपने विचारों को प्रस्तुत किया है। इसीलिए उसके निबंध में उनके विचारों की मौलिकता स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होती है। प्रस्तुत निबंध में आचार्य द्विवेदी ने कुटज वृक्ष के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियों को प्रस्तुत किया है, साथ ही जीवन के विविध पक्षों पर प्रकाश डाला है। लेखक आचार्य द्विवेदी जी लेख का आरंभ पर्वतों की सुषमा से करते हैं और हिमालय हम सबके समक्ष साकार हो जाता है और उसके चरण प्रदेश में दूर दूर तक फैली हुई शिवालिक श्रेणियाँ भी स्पष्ट हो जाती हैं। यानी निबंध के आरंभ में ही निबंधकार ने हिमालय की सुंदरता का वर्णन किया है, हिमालय की शोभा का वर्णन किया है कि हम सबके सामने हिमालय की शोभा जो होती है वो साकार रूप से स्पष्ट हो जाती है। इसके साथ ही साथ हिमालय के चरण प्रदेश में जो दूर दूर तक जो शिवालिक श्रेणियाँ हैं वो भी स्पष्ट हो जाती है। वे हिमालय के बारे में क्या लिखते हैं उसे देख लें।
कहते हैं पर्वत शोभा निकेतन होते हैं। दूर पर्वतराज हिमालय की हिमच्छादित चोटियाँ हैं। कुटज के उत्पत्ति स्थान के बारे में लेखक का यह मानना है कि हिमालय पर्वत के नीचे शिवालिक पर्वत श्रृंखला दूर दूर तक फैली हुई है। कुटज के उत्पत्ति स्थान यानी कुटज का पौधा कहाँ जन्म लेता है, इसके बारे में उन्होंने बताया है कि हिमालय पर्वत के नीचे शिवालिक पर्वत श्रृंखला जो है दूर दूर तक फैली हुई है। यह पर्वत एकदम नीरस, सूखी तथा पेड़ पौधों से रहित है और यह क्षेत्र कैसा है, एकदम नीरस और सूखा। यहीं पर कहीं कहीं अज्ञात कुल गोत्र वाले कुलझाड़ छंगाड़ दिखाई देते हैं। यहीं पर कुटज के शानदार वृक्ष हरे भरे और फूलों से लदे हुए प्रश्नचित्त दिखाई देते हैं। तो यानी शिवालिक क्षेत्र जो है वो सूखा नीरस होने पर भी इसी सूखे और नीरस क्षेत्र में कुटज का पौधा, कुटज का वृक्ष दिखाई देता है। और कैसे दिखाई देता है? फूलों से लदा हुआ प्रसन्नचित्त दिखाई देता है। इनकी जड़ें कठोर चट्टानों को, पाषाणों को भेद कर काफ़ी गहराई तक जाकर अपने लिए जल और भोग्य खींच लाती है। तो ये कुटज का जो पौधा हो, होता है, कुटज का जो वृक्ष होता है, ये इसकी जड़ें जो होती है वो चट्टानों को भेद करके बहुत गहराई में उतरती है और वहाँ से अपने लिए जल, अपना भोग्य को खींच लेती है। द्विवेदी जी जब इन वृक्षों को देखते हैं तो वे उन्हें पहचानने से प्रतीत होते हैं, परंतु इन वृक्षों का नाम उन्हें याद नहीं आता है। लेखक का मन उस वृक्ष के नाम को जानने के लिए व्याकुल हो उठता है। नाम के लिए उसका मन छटपटा रहा है, क्योंकि बिना नाम के पहचान अधूरी है। वे रूप तो देखते हैं पर नाम याद नहीं आता है। द्विवेदी जी लिखते हैं कि जब उन्होंने इस वृक्षों को देखा तो वे बहुत उन्हें पहचाने से लगे, परंतु किसी भी हालत में उस वृक्ष का नाम उन्हें याद नहीं आता है। तब रूप तो याद है लेकिन नाम याद नहीं है। नाम के बिना उन्हें लगता है कि परिचय जो है वो अधूरा है। उनका मन जो है उस वृक्ष का नाम जानने के लिए छटपटा उठता है, बेचैन हो उठते हैं, व्याकुल हो उठते हैं और उन्हें ये महसूस होता है कि नाम जाने बिना किसी की पहचान अधूरी है। यहीं पर उनके मन में एक प्रश्न उठता है। तो चलिए देखते हैं क्या है प्रश्न। नाम बड़ा है या रूप? लेखक उस पौधे को नया नाम देना चाहते हैं पर उनका नमन नहीं मानता। देखिए, लेखक को, लेखक के मन में यह सवाल उठता है कि तो नाम बड़ा होता है या रूप? तो लेखक सोचते हैं कि क्यों नहीं इस वृक्ष को एक नया नाम दे दिया जाए, लेकिन उनके मन को संतुष्टि नहीं मिलती है। नाम को लेखक बड़ा मानता है क्योंकि नाम को समाज की स्वीकृति मिली हुई है। यानी लेखक नाम को बड़ा मानते हैं क्योंकि उस नाम को किसकी स्वीकृति मिली है? समाज की स्वीकृति मिली है। समाज ने उस नाम को स्वीकृत किया है। रूप व्यक्ति सत्य है किंतु नाम समाज सत्य है। रूप किसी व्यक्ति का सत्य हो सकता है लेकिन समाज जो है का सत्य क्या है? समाज का सत्य है नाम।
नाम समाज द्वारा प्रमाणित है, उस पर समाज की मुहर लगी है। और नाम क्या होता है? समाज द्वारा प्रमाणित होता है, समाज की मुहर उसमें लगी होती है। फिर एकाएक उन्हें इस वृक्ष का नाम याद आ जाता है और वह उसे कुटज नाम से संबोधित करते हैं। फिर लेखक को अचानक उस वृक्ष का नाम याद आ जाता है और वो पहचान जाते हैं। यहाँ मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहती हूँ कि कभी-कभी ऐसा हम लोगों के साथ भी होता है कि किसी से आपकी अचानक मुलाकात हो जाती है बहुत दिनों के बाद, आप उसे पहचान तो जाते हैं, उससे आप बातें भी कर लेते हैं, परंतु आपको उसका नाम याद नहीं है। जब आप घर वापस आते हैं तो आपको बहुत बेचैनी होती है, छटपटाहट होती है कि जिस व्यक्ति से आपने अभी बात किया वह व्यक्ति को तो आप पहचानते हैं, लेकिन आप उसके नाम को नहीं जानते हैं। और जब तक नाम आपको याद नहीं आता है, आपके मन में एक बेचैनी होती है। जैसे ही उस व्यक्ति का नाम आपको याद आ जाता है, आपकी सारी व्याकुलता समाप्त हो जाती है और आपके मन में एक संतुष्टि होती है कि आपने उसे सच में पहचाना है। तो नाम क्या है? नाम एक ऐसी चीज़ है जिस पर समाज की स्वीकृति की मुहर लगी होती है। देखिए, हम सबके भी अपने अपने नाम हैं और हमें भी जो नाम दिया गया है उसी ही नाम से पुकारा जाता है। हम किसी को किसी दूसरे नाम से नहीं पुकारते हैं। क्यों नहीं पुकारते हैं? क्योंकि जब किसी छोटे बच्चे का जन्म होता है तो उसका नामकरण होता है और उसी नामकरण में उसमें क्या हो गया, समाज की मुहर लग गई, समाज की स्वीकृति हो गई। तो हम लोग भी जो समाज के द्वारा स्वीकृत नाम है उसी नाम से किसी को जानते हैं। द्विवेदी जी आगे लिखते हैं कि कुटज का उल्लेख कालिदास ने मेघदूत में किया है, जिसमें यक्ष को कुटज पुष्पों से मेघ की अर्चना करते हुए चित्रित किया गया है। उस सूने गिरिकांतर में जब कोई फूल उपलब्ध नहीं हुआ तब कुटज का फूल ने ही साथ दिया। यहाँ पर कुटज को गाढ़े का साथी कहा गया है। द्विवेदी जी ने बतलाया है कि कुटज का उल्लेख हमें कालिदास के मेघदूत काव्य में मिलता है, जहाँ पर यक्ष ने मेघ की अर्चना के लिए कुटज के पुष्प का सहारा लिया या कुटज के फूल को चढ़ाया था। इसीलिए कहा गया है कि उस गिरिकांतर में जहाँ पर कोई फूल उपलब्ध नहीं था, वहाँ कुटज के वृक्ष ने उस यक्ष का साथ निभाया। इसलिए कुटज कौन है? गाढ़े का साथी है, मुसीबत का साथी। इसी प्रसंग में आचार्य द्विवेदी को दुनिया की स्वार्थी प्रवृत्ति स्मरण हो आती है और वे किसका उदाहरण देते हैं? रहीम का। वे कवि रहीम के उदाहरण से यह बतलाते हैं कि कवि रहीम नेक दरियादिल इंसान थे, लेकिन एक राजा ने अपनी स्वार्थी प्रवृत्ति के कारण उन्हें दरबार से निकाल दिया। फिर भी रहीम का महत्व नहीं घटा है। रहीम की दृष्टि में कुटज एक अदना यानी छोटा सा वृक्ष है। रहीम जी नेक और दरियादिल इंसान थे। वे मुगल सम्राट अकबर के नवरत्नों में से एक थे। उन्हें काफ़ी मान सम्मान मिला, लेकिन उसी रहीम को एक दूसरे राजा ने अपने दरबार से निकाल दिया। तो कहने का अर्थ है कि किसी व्यक्ति को अगर कोई सम्मान करता है और फिर कोई उसका अपमान कर देता है तो उस व्यक्ति का सम्मान घटता नहीं है, जो सम्मानित है उसका सम्मान हमेशा बना रहता है। कुटज निबंध में आचार्य द्विवेदी ने कुटज शब्द की उत्पत्ति के बारे में बताया है कि इस शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई है। वे कुटज शब्द की व्याख्या प्रस्तुत करते हैं। कूट का अर्थ होता है घर या घड़ा। घड़े से उत्पन्न होने के कारण अगस्त मुनि को कुटज भी कहा गया है, परंतु आचार्य द्विवेदी इसे स्वीकार नहीं करते हैं। संस्कृत में कुटहारिका और कुटकारिका दो शब्द हैं, जिसका अर्थ है दासी। गलत ढंग की दासी को कुटनी कहा जाता है। लेखक को यह बात उचित नहीं लगती है कि कुटज का वृक्ष जंगलों में पाया जाता है, घर या गमला या घड़ा में नहीं। यानी लेखक ने जो बताया कि कूट शब्द का अर्थ होता है घर या घड़ा, तो कुटज का पौधा तो जंगलों में पाया जाता है, तो इसका घर और घड़ा से कोई संबंध नहीं है। इसी प्रसंग में आचार्य द्विवेदी को विभिन्न भाषा शास्त्रियों का स्मरण हो जाता है। वे सिल्वा लेवी के कथन पर विचार करते हैं, जिसमें यह कहा गया है कि संस्कृत भाषा में फूलों, वृक्षों और खेती बागवानी के अधिकांश शब्द आग्नेय भाषा परिवार के हैं। लेखक ने यह भी स्पष्ट किया है कि पहले ऑस्ट्रेलिया और एशिया के महाद्वीप एक दूसरे से मिले थे, परंतु एक भयंकर विस्फोट से वे एक दूसरे से दूर हो गए। साथ ही उन्होंने यह बतलाया है कि संस्कृत सर्वग्रासी भाषा है। तो यहाँ पर एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि संस्कृत भाषा को सर्वग्रासी भाषा कहा गया क्योंकि इसमें विभिन्न भाषाओं के शब्दों का मेल हमें देखते हैं। तो जैसे कि हम लोग संस्कृत से ही उत्पन्न है हिंदी, हिंदी में भी हम लोग देखते हैं कि विभिन्न भाषाओं के शब्द मिले हुए हैं, इनका शब्द भंडार काफ़ी विकसित हुआ है इस वजह से। तो उम्मीद करती हूँ कि कुटज निबंध भाग एक आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो मिलती हूँ कुटज निबंध के भाग दो वाले वीडियो में। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।